हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो कक्षा दस विज्ञान विषय के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर की सीरीज में आज हम अध्याय दस प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन के भाग दो में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा करेंगे। इसके पार्ट वन में हमने कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस कर लिया था, उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां जाकर आप उन प्रश्नों को आराम से देख सकते हैं। इस चैप्टर का ये पार्ट नंबर टू है जिसमें हम कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। आपका जो अध्याय नंबर दस है प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन, ये कितने अंकों का है? चार अंकों का है। इसमें से एक प्रश्न एक अंक का पूछा जाएगा और एक प्रश्न आपका तीन अंकों का पूछा जाएगा। ठीक है, तो इस आधार पर आपको इसके प्रश्नों को तैयार करना है। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न दिया गया है कि जो प्रकाश है वो संचरित होता है, प्रकाश का संचरण किसमें होता है? किरण के रूप में होता है, तरंग के रूप में या दोनों? तो प्रकाश किरण और तरंग दोनों ही रूप में संचरित हो सकता है। ठीक है, प्रकाश का संचरण किरण और तरंग दोनों ही रूप में हो सकता है। प्रश्न संख्या दो है कि प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है, प्रकाश की चाल सबसे अधिक किसमें होती है? तो प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है निर्वात में। किसमें होती है? सबसे अधिक निर्वात में। और सबसे कम किसमें होती है? सबसे कम होती है कांच में। ये आपको ध्यान रखना है। अब निर्वात में जो प्रकाश की चाल है वो होती है तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड। कितनी होती है? तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड, जो कि सबसे ज्यादा है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, प्रकाश किरण का परावर्तक पृष्ठ से टकराकर पुनः उसी माध्यम में वापस लौट जाना किस घटना को दर्शाता है? प्रकाश की किरण का किसी परावर्तक पृष्ठ से टकराकर पुनः उसी माध्यम में वापस लौट जाने की जो घटना है उसे हम कहते हैं दोस्तों प्रकाश का परावर्तन। क्या कहते हैं? प्रकाश का परावर्तन। आगे बढ़ते हैं, स्नेल का नियम संबंधित है। प्रश्न संख्या चार है, स्नेल का नियम संबंधित है। तो स्नेल का नियम क्या कहता है? Sine I upon sine R equal to constant. ठीक है, और ये आपके संबंधित है प्रकाश के अपवर्तन से। प्रकाश के अपवर्तन का दूसरा नियम है स्नेल का नियम। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पांच, समतल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है। तो समतल दर्पण में बनने वाले जितने भी प्रतिबिंब हैं वो सब आभासी और कैसे होते हैं? सीधे होते हैं। कैसे होते हैं? आभासी और सीधे। प्रश्न संख्या छह, प्रकाश के परावर्तन की घटना में यदि आपतित कोण का मान 40 डिग्री हो तो फिर परावर्तित कोण का मान कितना होगा? तो आप सबको पता है कि परावर्तन की घटना में जितना आपतन कोण का मान होता है उतना का उतना परावर्तन कोण का मान होता है। कोण आई बराबर कोण आर इक्वल होता है। तो यहाँ पर अगर आपतन कोण 40 डिग्री है तो परावर्तन कोण भी 40 डिग्री ही होगा।
प्रश्न संख्या सात, यदि किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ़ है और वक्रता त्रिज्या आर है तो उन दोनों में संबंध क्या होगा? तो संबंध होता है F equal to R by two, यानी जो वक्रता त्रिज्या है वो फोकस दूरी की कितनी होती है? दुगुनी होती है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या आठ, मोटर कार की हेडलाइट में कौन से दर्पण का उपयोग होता है? तो मोटर कार के हेडलाइट में आपके अवतल दर्पण का उपयोग होता है। किसका उपयोग होता है? अवतल दर्पण का उपयोग मोटर कार की हेडलाइट में होता है। अगर वही पूछे कि मोटर कार में साइड मिरर में किसका उपयोग होता है, तो साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का उपयोग होता है। प्रश्न संख्या नौ, काल्पनिक प्रतिबिंब होता है। तो काल्पनिक प्रतिबिंब सीधा भी हो सकता है और उल्टा भी हो सकता है, या दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो जो काल्पनिक प्रतिबिंब होता है वो सदैव सीधा होता है। कैसा होता है? सदैव और सदैव काल्पनिक प्रतिबिंब आपका सीधा होता है, जबकि वास्तविक प्रतिबिंब कैसा होता है? वास्तविक प्रतिबिंब आपका उल्टा होता है। ठीक है, जबकि काल्पनिक प्रतिबिंब सदैव सीधा होता है। अगला प्रश्न संख्या दस, एक, एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता कितनी होगी? तो देखो लेंस की क्षमता का सूत्र क्या है? P equal to one upon F, है ना। यहाँ पर फोकस दूरी कितनी दी हुई है? एक मीटर, तो P बराबर वन अपॉन वन, तो लेंस की क्षमता भी कितनी होगी? वन डायोप्टर। ठीक है, ऑप्शन नंबर ब आपका सही जवाब है। किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा होती है, तो उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी है वो हमेशा धनात्मक होती है। वही बात करें अवतल लेंस की, तो अवतल लेंस की जो फोकस दूरी है वो हमेशा कैसी होती है? वो हमेशा ऋणात्मक होती है। ये आपको ध्यान रखना है। आगे प्रश्न संख्या बारह, किसी दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनाता है। कौन सा दर्पण वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनाता है? तो जो आपका अवतल दर्पण है वो किसी वस्तु का बहुत ही बड़ा आवर्धित प्रतिबिंब बनाने का काम करता है। आगे प्रश्न संख्या तेरह, निम्नलिखित में से किस स्थिति में कोई अवतल दर्पण बिंब से बड़ा तथा वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है? कौन सी स्थिति में अवतल दर्पण वस्तु से बड़ा और वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है? तो जब वस्तु दर्पण की फोकस और वक्रता केंद्र के बीच रखी हो, ऐसी स्थिति में वस्तु का बड़ा और वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। कौन से केस में? अवतल दर्पण के केस में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चौदह, निम्न में से किसके द्वारा निश्चित रूप से किसी दूरस्थ ऊँचे भवन का पूरी लंबाई का प्रतिबिंब देखा जा सकता है? किसी बड़े भवन का अगर हमें एक छोटा सा इमेज प्राप्त करना है तो ऐसी स्थिति में हम उत्तल दर्पण का उपयोग करेंगे। आपने देखा होगा गाड़ियों में साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है, जो पीछे से आ रहे बड़े वाहनों को एक छोटे से कांच के अंदर दिखा देता है। तो अगर हमें किसी बड़ी चीज का छोटा प्रतिबिंब प्राप्त करना है तो उसके लिए हम उत्तल दर्पण का उपयोग करेंगे। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या पंद्रह, किस लेंस के द्वारा सिर्फ आभासी प्रतिबिंब बनता है? किस लेंस के द्वारा सिर्फ और सिर्फ आभासी प्रतिबिंब बनता है? तो अवतल लेंस के द्वारा सिर्फ और सिर्फ आभासी प्रतिबिंब बनता है।
प्रश्न संख्या सोलह, आपतन कोण है। आपतन कोण क्या होता है? तो आपतन कोण होता है आपका अभिलंब और आपतित किरण के बीच बनने वाला कोण। कौन सा? अभिलंब और आपतित किरण के बीच बनने वाला कोण। वही अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच बनने वाला जो कोण है वो कहलाता है आपका परावर्तन कोण। क्या कहलाता है? परावर्तन कोण। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह, अवतल दर्पण का उपयोग होता है। अवतल दर्पण का उपयोग होता है सेविंग दर्पण में, सही बात है। वाहनों के हेडलाइट में, सही बात है। दंत चिकित्सा में, सही बात है। यानी उपरोक्त सभी जगह अवतल दर्पण का उपयोग होता है। प्रश्न संख्या अठारह, जल के अंदर डूबी हुई मछली वास्तविक गहराई से ऊपर उठी हुई दिखाई देती है, यह घटना किसके कारण होती है? तो जल के अंदर डूबी हुई जो मछली है वो वास्तविक गहराई से ऊपर उठी हुई दिखाई देती है, ऐसा होता है अपवर्तन की वजह से। अगला प्रश्न है, डायोप्टर किसका मात्रक है? तो डायोप्टर मात्रक है आपकी लेंस की शक्ति का। किसका मात्रक है? लेंस की शक्ति का। प्रश्न संख्या उन्नीस, अवतल लेंस के सामने रखी वस्तु का प्रतिबिंब सदैव। तो अवतल लेंस के सामने रखी हुई जो वस्तु है उसका प्रतिबिंब सदैव आभासी और सीधा बनता है। ठीक है, और वास्तविक और उल्टा किसमें बनता है? वास्तविक और उल्टा बनता है आपके उत्तल लेंस में। किसमें बनता है? उत्तल लेंस में। ठीक है, ये थे आपके कुछ महत्वपूर्ण अभयशब्द वाले प्रश्न। आगे बढ़ते हैं कुछ महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न। पहला प्रश्न है, प्रश्न संख्या बीस, फोकस दूरी को परिभाषित कीजिए। किसको परिभाषित करना है? फोकस दूरी को। तो किसी लेंस के मुख्य फोकस बिंदु, किसी लेंस के मुख्य फोकस बिंदु और प्रकाशित केंद्र के बीच की जो दूरी होती है उसको बोलते हैं फोकस दूरी। किसी लेंस के मुख्य फोकस बिंदु और प्रकाशित केंद्र ओ के बीच की जो दूरी है उसे कहते हैं फोकस दूरी, और इसे एफ से दर्शाया जाता है। किसे दर्शाते हैं? इसे एफ से निरूपित करते हैं। प्रश्न संख्या इक्कीस, गोलीय दर्पण किसे कहते हैं? गोलीय दर्पण किसे कहते हैं? तो ऐसे दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ क्या होता है? गोलीय होता है। ऐसे दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ गोलीय होता है वो सारे दर्पण गोलीय दर्पण कहलाते हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या बाईस, समतल दर्पण में कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो आप सब जानते हैं कि समतल दर्पण से बनने वाला प्रतिबिंब सदैव और सदैव आभासी होता है, और कैसा होता है? आभासी और सीधा होता है। ठीक है, प्रश्न संख्या तेईस, दर्पण का ध्रुव किसे कहते हैं? दर्पण का ध्रुव यानी पोल किसे कहते हैं? तो गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को। गोलीय दर्पण का जो परावर्तक पृष्ठ होता है उसका जो केंद्र बिंदु होता है उसको बोलते हैं दर्पण का ध्रुव। क्या बोलते हैं? दर्पण का ध्रुव। और इसे दर्शाते किससे हैं? इसे पी से दर्शाते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौबीस, गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर और फोकस दूरी एफ के बीच क्या संबंध होता है? गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर और फोकस दूरी एफ के बीच में क्या रिलेशन होता है? तो छोटे द्वारक के गोलीय दर्पण के लिए जो वक्रता त्रिज्या आर है वो फोकस दूरी की क्या होती है? दुगुनी होती है। गोलीय दर्पण के लिए जो वक्रता त्रिज्या आर है, वो फोकस दूरी क्या होती है? दुगुनी डबल होती है, यानी r equal to two F या कह सकते हैं f equal to R by two, दोनों बात एक ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 25 दिया गया है, अवतल दर्पण के कोई दो उपयोग लिखिए। तो पहला उपयोग है टॉर्च, सर्च लाइट और वाहनों के हेडलाइट में, और दूसरा उपयोग है सौर भट्टियों में सूर्य के प्रकाश को केंद्रित करने में। तीसरा उपयोग लिख सकते हैं सेविंग दर्पण में। चौथा उपयोग लिख सकते हैं दंत चिकित्सा में। ये सारे ही अवतल दर्पण के उपयोग है। प्रश्न संख्या 26, उत्तल दर्पण के कोई दो उपयोग। तो एक तो वाहनों के अंदर पीछे के दृश्य को देखने के लिए यानी साइड मिरर के रूप में, और दूसरा सोडियम परावर्तक लैंपों में। कहां पर? सोडियम परावर्तक लैंपों में उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। प्रश्न संख्या 27, दर्पण सूत्र लिखिए। क्या लिखना है? दर्पण सूत्र क्या होता है? One upon V plus one upon U equal to one upon F. यहाँ पर v क्या है? V आपकी दर्पण के ध्रुव से प्रतिबिंब की क्या है? दूरी है। U क्या है? दर्पण के ध्रुव से बिंब की दूरी है। और F क्या है? दर्पण के ध्रुव से फोकस बिंदु की दूरी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 28, आवर्धन क्या है? क्या बताना है कि आवर्धन क्या होता है। ठीक है, तो प्रश्न है आपका आवर्धन क्या है? तो प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा बिंब की ऊंचाई के अनुपात को क्या कहते हैं? आवर्धन कहते हैं। प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा बिंब की ऊंचाई के अनुपात को क्या कहते हैं? आवर्धन कहते हैं। हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, v अपॉन you भी लिख सकते हैं। तो m equal to H dash यानी प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे में h यानी कि बिंब की ऊंचाई, इसे कहते हैं आवर्धन। ठीक है, इसे क्या कहते हैं? इसे ही कहते हैं आपका आवर्धन। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 29, अपवर्तन को परिभाषित कीजिए। तो अपवर्तन का मतलब क्या है कि जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने मूल पथ या मार्ग से क्या हो जाती है? विचलित हो जाती है। इस घटना को कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन। जैसे उदाहरण की बात करें तो पानी में सिक्के का तल से ऊपर उठा हुआ दिखाई देना, पानी में डूबी हुई पेंसिल का मुड़ा हुआ दिखाई देना, ये सारी घटनाएं अपवर्तन के कारण ही होती है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 30, स्नेल का नियम लिखिए। तो स्नेल का नियम क्या कहता है कि प्रकाश के किसी निश्चित वेग और निश्चित माध्यमों के युग्म के लिए आपतन कोण की ज्या यानी साइन आई तथा अपवर्तन कोण की ज्या यानी साइन आर का अनुपात सदैव क्या होता है? स्थिर होता है। ठीक है, sine I upon sine R equal to mu एक कांस्टेंट है, जिसे क्या कहते हैं? जिसे पदार्थ का अपवर्तनांक कहते हैं। और पदार्थ का जो अपवर्तनांक है ये एक मात्रक विहीन राशि है। कैसी राशि है? मात्रक विहीन, इसका कोई मात्रक नहीं होता।
प्रश्न संख्या इकतीस, लेंस को परिभाषित कीजिए। किसको परिभाषित करना है? लेंस को। तो दो पृष्ठों से बना कोई भी पारदर्शी माध्यम, कितने पृष्ठों से? दो गोलीय पृष्ठों से बना कोई भी पारदर्शी माध्यम जिसका कम से कम एक पृष्ठ गोलीय हो। दो पृष्ठों से बना कोई पारदर्शी माध्यम जिसका कम से कम एक पृष्ठ गोलीय हो, उसे क्या कहते हैं? उसे हम लेंस कहते हैं। ठीक है। प्रश्न संख्या बत्तीस, लेंस के प्रकाशिक केंद्र का क्या अभिप्राय है? लेंस के प्रकाशिक केंद्र से क्या मतलब है? तो लेंस में स्थित वह बिंदु जिससे होकर जाने वाली प्रकाश की किरण बिना अपने मार्ग से विचलित हुए लेंस से सीधे ही बाहर निकल जाती है, उस बिंदु को कहते हैं लेंस का प्रकाशिक केंद्र। लेंस में स्थित वो बिंदु जिससे जा होकर जाने वाली जो प्रकाश की किरण है वो बिना अपने मार्ग या पथ से विचलित हुए सीधे ही लेंस से बाहर निकल जाती है, उस केंद्र बिंदु को कहते हैं प्रकाशिक केंद्र। प्रश्न संख्या तैंतीस, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? तो लेंस की क्षमता का मात्रक है डायप्टर और इसे डी के द्वारा, कैपिटल डी के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। प्रश्न संख्या चौंतीस, लेंस सूत्र लिखिए। लेंस सूत्र क्या है? One upon V minus one upon U equal to one upon F. यह है आपका लेंस सूत्र। वी क्या है? दर्पण के ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी। यू क्या है? दर्पण नहीं, यहाँ पर लेंस होगा, ठीक है, यहाँ पर क्या है? लेंस। लेंस के ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी। फिर यू क्या है? लेंस के ध्रुव से बिंब की दूरी। और फिर एफ क्या है? लेंस के ध्रुव से फोकस बिंदु की दूरी। तो ये हो गया आपका लेंस सूत्र। आगे बढ़ते हैं, लघु उत्तरात्मक प्रश्न। प्रश्न संख्या पैंतीस, लेंस की क्षमता को परिभाषित कीजिए। तो लेंस की क्षमता का मतलब क्या है? किसी लेंस के द्वारा प्रकाश की किरणों को अभिसरण या अपसरण यानी कि सिकुड़ने या फैलाने की जो क्षमता है, किसी लेंस के द्वारा प्रकाश की किरणों को किसी एक बिंदु पर केंद्रित करने या फिर फैलाने की जो मात्रा या क्षमता है उसी को कहते हैं लेंस की क्षमता। और इसे पी के द्वारा क्या किया जाता है? व्यक्त किया जाता है। इसका मात्रक क्या होता है? डायप्टर होता है डी। पी इक्वल टू सूत्र क्या है? वन अपॉन एफ। यदि एफ एक मीटर हो तो पी का मान क्या होगा? एक डायप्टर होगा। यानी यदि किसी लेंस की फोकस दूरी एक मीटर हो तो उस लेंस की क्षमता कितनी होगी? उस लेंस की क्षमता एक डायप्टर होगी। ठीक है, उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक होती है, वही अवतल लेंस की क्षमता कैसी होती है? अवतल लेंस की क्षमता आपकी ऋणात्मक होती है। ठीक है, इस प्रकार आगे के जो प्रश्न है, प्रश्न संख्या 36 और ये जो दिए हुए हैं सैंतीस, इनकी चर्चा हम पार्ट वन के अंदर बहुत अच्छे से कर चुके हैं, तो बार बार मैं इन प्रश्नों को रिपीट नहीं करवाऊंगा। पार्ट वन में हमने अवतल दर्पण के द्वारा बनने वाले प्रतिबिंबों की स्थिति, उत्तल दर्पण के द्वारा बनने वाले प्रतिबिंबों की स्थिति, उत्तल लेंस और अवतल लेंस सभी के द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की स्थिति और किरण आरेख को समझा था। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि पार्ट वन जरूर देखें। तो इस प्रकार हमने आज की इस क्लास पार्ट टू में हमने लगभग 35 और महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस किया है जो आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी साबित होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।